अपने लाइफ में अपनी वेट लॉस जर्णी में बहुत ही ज़्यादा व्यास्त होंगे जो लोग भी मेरा वीडियो फॉर्स टाइम देख रहे हैं वो प्लीज मरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें लाइक कर दें एंसेर कर दें आज मैं आप सभी के साथ कुछ योगा के स्टेप सेर करने जा रही हूं जो कि आपकी बैली फैट के लिए आपके आर्म्स के लिए और आपके बैक फैट के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपर्टेंट है तो सबसे पहले अपने आपको वर्न अप कर लेंगे आप जीम जाते हो तब भी करनी चाहिए आप exercise करते हो तब भी करनी चाहिए योगा कर रहे हो तब भी करनी चाहिए यहां तक कि running भी करते हैं तब भी हम लोग थोड़ा सा अपने सरीर को तोड़ मोड़ करकर थोड़ा सा अच्छा कर लेते हैं उसके बाद फिर आगे की journey स्टार्ट करते हैं त योगा करने से जब भी आप बैठें, तो जो मैं कर रही हूँ, यह सब जरूर करें, तो सबसे पहले मैंने अपने हाथों को जिस तरीके से किया है, जैसे कि यह आपकी बैग की जो चेर्बी है उसे बोहुत ही अच्छे से आपका कम कर देगा, इसे आप बैट कर भी कर सकते हो, खड़े हो कर भी कर सकते हो, तो हर एक steps को आप कम से कम 15 बार तो जरूर किजिएगा, यानि कि clock and anti clock, इस तरीके से आप जरूर से जरूर किजिएगा, आप देखें, तीन steps में मैं की, पहले क्या की, फिर second बार, फिर last में सबसे उपर के तरफ, म चरूर करें, और अगर एक बार में नहीं कर सकते हैं, तो फिर आप दिन में दो या तीन वर चरूर करें, उसके बाद अब आता है, breast exercise की बारी, जिनके भी breast ढीले हो चुके हैं, या फिर बहुत सारे problem होता है, तो इस तरीके से अगर आप करोगे, तो आपकी बहुत सारी breast problem दूर हो जाएंगी, और आप काफी अच्छा फिल करोगे, लेकिन हाँ, जब भी करें, तो इसे regular करते रहें, तब भी जाकर कुछ होता है, एक दिन, दो दिन करने से कुछ नहीं होता है, कम से कम आपको 30 से 45 दिन का समय देना पड़ता है, तब जाकर कुछ होता है, हलाकि अगर आप एकसरसाइज योगा साथ कसाथ करें, तो मोटापा तो कम होगा ही डियर, साथ कसाथ बहुत सारी बीमारिया भी दूर होती है, तो अगर आप लोग बिगनर हैं, तो थोड़ी सी प्रॉब्लम तो होगी ही, तो इसलिए पहले एक सेट करें, फिर दो सेट करना स्ट करें उसके बाद फिर हप्रती दिन तीन सेट तो जरूर करें तो चलिए आगे बढ़ते हैं और बैली फैट के भी कुछ योगा आसन को करते हैं हमारा अपर बैली साइट लोवर बैली साइट दोनों ही परफेक्ट हो जाए तो यहां पर मैं कर रहे हूं चक्रयासन जितना हो सके अपने आपको जुकाएं और कम से कम अपने जो पैर की उंगलियों को हुए उससे तो जरूर टच करें और फिर अपने हाथों को टच करते हुए और गोल-गोल घुमें ये कम से कम तीश से लेकर 50 बार आप जरूर करें इससे क्या होगा आपका आगये का जो फैट है वो कम वोगा उसके बाद फिर है ये वाला इसे पकम पचास साट सब्सां सकतर जितना बार कर सकते हैं आप कितना सबसे ज़्यादा लेडी स्लो का चर्वी back में ही रहता है हर तरप से रहता है उपर से लेकर के नीचे तक रहता है back में बहुत ही ज़्यादा चर्वी होता है तो इस तरीके से करने से वो भी चला जाएगा प्रति दिन करेंगे तो साथ के साथ अपने दोनों मुठीओं को बन करकर ना भी के पास हाथों को रख कर और अपने आपको मैं चितना हो सकता है, झुका रही हूँ साथ के साथ सांस लेना छोड़ना, ये सब भी कर रही हूँ और इससे क्या होगा ना, कि आपका BP भी नॉर्मल होगा और साथ के साथ बैली फैट में भी बहुत राहत मिलती है तो इसे कर लेंगे उसके बाद फिर से हम लेट जाएंगे और अब मैं करने वाली हूँ बैली फैट के कुछ योग किरियाएं आसन और स्टार्टिंग करते हैं पमन मुक्त आसन से उसके बाद फिर आप देखे सारे योग किरियाओं को करते हैं पमन मुक्त आसन से तो फ्राइंड आज मैंने यहीं तक योगा किया आप सभी को कट कर कर दिखाई हूँ मैंने फुल-फुल स्टेप्स किये हैं तो आप अपने प्रती दिन दिन चरिया में अगर आधे से 45 मिनट के लिए इन सभी को कर ले और आधे घंटे का वॉक कर ले और काम कर लूँगी क्योंकि सारा काम पड़ा हुआ ही है और आप जानते हैं कि सुबह सुबह का कितना सारा काम होता है सारे लोग सब कुछ बिखेर कर चरे जाते हैं और साथ के साथ आज है जितिया यानि कि जीता अश्टिमी जो हम लोग बोलते हैं तो आज के दिन मैं बनाऊंगी पका खाना चावल नहीं बनेगी पूड़ी और सबजी बनेगी तो धर का सारा काम काच कर ली हूँ नहा दुआ कर ही मुझे बनाना था खाना बना सकती थी तो इसलिए सबसे पहले मैं नास्ता कर ले रही हूँ और नास्ते में मैं ले ली थी पपीता और साथी आधा एपल रखा हुआ था तो इसी भी ले ली हूँ और अच्छे से चीव कर कर खाऊंगी और आप सभी को मैं कहना चाहती हूँ कि जितना हो सकता है सुभा सुभा आप फ्रूट खाए ह हमारी एक सिस्टर ने कमेंट करके कहा था कि दिदी हम मेडल क्लास से हैं हम रोज फ्रूट नहीं खा सकते हैं तो कोई बात नहीं डियर आप चने को अंकुरित कर ले या फिर मूंग हरी मूंग को अंकुरित कर ले उसे खाए उसमें बहुत ज़्यादा प्रोटीन होता है और बहुत कम कीमतों में भी मिल जाता है इतना तो आपको करना ही होगा तो बस इन सभी को खाकर ही आप प्रोटीन से भरपूर डाइट कर सकते हैं और अच्छे से सेहत मंद रहते हुए हेल्दी सा वेट लॉस भी कर सकते हैं तो नास्ता करने के बाद मैं यहाँ पर आ गई थी खाना बनानी के लिए दो पहर का तो दो पहर के खाने में मैं बना रही थी डिंगला चना आलू की सबजी और साथ के साथ मैं बना रही हूं चने की डाल तेंधा नमक से सबजी बनेगा तो इसलिए और हमारी सासुमा बैठी हुई है तो उनसे मैं बाते करते करते अपना खा बना कर मुझे जाना था मार्केट तो उनके लिए चाही निकाल देते हैं वो जब तक चाही पीएंगी तब तक मेरा खाना बन जाएगा उसके बाद फिर हम लोग खापी कर निकलेंगे अभी हजबन जी ऑफिस से नहीं आए हुए हैं वो आएंगे उसके बाद ही जाना था बै हमारे फैमली में जिनें भी हम लोग कपड़े देते हैं तो अभी ही दे देते हैं तो छलिए सब्जी तो लगभग बनकर हो गई है तैयार साथ के साथ यहां पर पूरियां भी बना लेते हैं और आथ सूजी है पहुत ही कम मातरा में मैदा मिलाई हूं और आटा ही ज्यादा मिला हुआ है तो अब मैं अलग से नहीं बनाई अपने लिए किसी और चीज का मैं सोची चलो इसे ही खा लेंगे क्यूंकि टाइम नहीं था खाना बनाते बनाते काफी लेट हो गया था और खाना भी था हमें तो यहां पर मैं लगा दे रहे हूं सबसे पहले हस्बन जी के ल लगने देती है तो हजबन जी की थाली लग गई है वो डिंगला नहीं खा रहे हैं खाते हैं लेकिन आज नहीं खा रहे थे बोले किन मुझे सिर्फ चनी की दाली देना असाथ का साथ मैं लेली हूं यहां पर सिर्फ दो पूरियां अगर और भी भूख लगेगी तो और खाना अधूरा अधूरा सा है बिना सालेट के मेरे से नहीं होता है साथ के साथ उसमें थोड़ा सा नीबू लेली हूं नमक नहीं लेती हूं मैं सालेड में तो खाना लग गया है चले आईए आप लोग भी हमारे साथ गर्मा गर्म खालीजे बहुत ही ज़्यादा स्वादि से आई करीब 6-7 बजे आई थी उसके बाद फिर मैं सिर्फ दूध ली हूँ एक गिलास दूध ली थी मैं पूड़ी और एक ली थी और सबजी भी और थोड़ी सी ली जिसके वज़े से मेरा अच्छा खासा पेड भर गया था और खाकर ही में मार्कट चली गई ना तो मैं ग् अभी को कैसा लगा कमेंट करकर जरूर बताईएगा और आज के लिए ही तक कल फिर मिलते हैं बाब बाई